जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, अगर आपके शत्रु दुश्मन ने आपको ज़्यादा दुखी परेशान कर रखा है तो एक बार इस मंत्र का जाप इकतालीस बार करो, उसका अंत माता काली से ही होगा। जी हाँ भक्तों, अगर आपको ऐसा लगता है कहीं ना कहीं कि आपके घर में कोई नेगेटिव चीज़ें भेजता है, आपका कोई शत्रु है, आपके आस पड़ोस वाला है, या आपके कोई फैमिली में कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपसे मतलब आपकी तरक्की को देख के जलता है और आपके घर में भक्तों के पास जाके, तांत्रिकों के पास जाके ये सब चीज़ें कराता है, काला जादू, जादू टोने टोटके, ये सब चीज़ें आपके घर में वो कराता रहता है, जिससे कि आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, आप बीमार भी पड़ जाते हैं, फिर उसके बाद आप हॉस्पिटल के चक्कर काटते रहते हैं, लेकिन तब भी ठीक नहीं होते, दवाई गोली भी नहीं लगती। समझ लीजिए जब आप लोगों के ऊपर नेगेटिव शक्ति का पहरा होता है तो आप चाहे कितना भी इलाज करा लो, दवाई गोली कुछ भी खा लो, चाहे प्राइवेट कराओ कैसे भी कराओ, लेकिन जब नेगेटिव शक्ति का आपके ऊपर वास होगा, मतलब किसी ने भेजा होगा आपके घर में, तो वो आप लोगों को ऐसे ही दुखी परेशान करके रखती है। और आप लोगों को जो शत्रु दुश्मन होते हैं, जो आपसे जलते हैं, जो आपको सफलता हुए करते हुए देखना नहीं चाहते, वही आप लोगों के साथ ये सब चीज़ें करते हैं। तो अब आप लोगों को कुछ नहीं करना है, जो मैं मंत्र बताने जा रही हूँ ये शत्रु का नाश करने वाला मंत्र है। यदि मान लीजिए आप इकतालीस बार भी इसे एक दिन में एक बार जपते हैं, चाहे सुबह की पूजा में जप लो, चाहे फिर शाम की पूजा में जप लो, और इस तरीके से जपेंगे जैसे मैं बताऊंगी, तो भक्तों आप यकीन मानो कि आप लोग जिस दिन से इसकी शुरुआत करोगे उस दिन से ही सबसे पहले आपको ये पता चलेगा कि आपका शत्रु दुश्मन कौन है, क्योंकि माँ काली आपको इस मंत्र के ज़रिए से पहले दिखाएगी, फिर आपको पता चलेगा कि हाँ मेरा शत्रु दुश्मन ये है, माता ने मुझे पहले ही सपने में दिखा दिया। अब मान लीजिए उस शत्रु दुश्मन का आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, माँ काली अपने आप करेगी, बस आपको ये मंत्र जपना है जो मैं महा पावरफुल मंत्र आप लोगों को देने जा रही हूँ। तो अभी आपको क्या करना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है। अगर आप इसे लास्ट तक देखते हैं तभी आपकी समझ में आएगा, अगर आप आधी अधूरी वीडियो देखते हैं तो आपकी समझ में कुछ भी नहीं आने वाला है। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले मैं आप सभी भक्तों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो अभी आप लोगों को जो मैं मंत्र बताने जा रही हूँ, पहले मैं आपको सामने स्क्रीन पे मंत्र दिखा देती हूँ, आप इसको ध्यान से देख लो और लिख लो, ठीक है। उसके बाद आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है वो मैं आपको आगे बताती हूँ। तो ये सामने आपको मंत्र दिख रहा है, ओम क्रीन शत्रु विजयर्थ काली कार्य कार्य सिद्ध देवी मम कार्य सिद्धि करी करी क्रीन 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 फट स्वाहा, क्रीन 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 नाम फट स्वाहा। मतलब ये जो लास्ट में आपको तीन बार क्रीन क्रीन दिख रहा है, जो लास्ट वाला बता रही हूँ मैं, इसके बाद आपको उस व्यक्ति का नाम लेना है, ठीक है। जब आपको माता दिखा देगी कि हाँ ये शत्रु है, उसके बाद आपको नाम लेना है और फट फट कर देना है, ठीक है। ये मंत्र है जो आपके शत्रु दुश्मन का नाश करता है। अभी मैंने आप लोगों को सब कुछ बता दिया है और आपकी समझ में आ गया होगा, ठीक है। सब कुछ मैंने दिखा दिया। अब मैं आपको बताती हूँ आपको कैसे इस मंत्र का इस्तेमाल करना है। देखिए, जब आप इस मंत्र को बोलोगे तो कितनी बार बोलोगे, इकतालीस बार, ठीक है। जिस दिन से आप इसकी शुरुआत करोगे उस दिन से समझ लेना कि आपका शत्रु दुश्मन का नाश होने लगेगा। जो भी आपका शत्रु होगा, दुश्मन होगा, उसका नाश होने लगेगा और आप अपनी आंखों से देखोगे इस मंत्र की शक्ति कितनी है, ठीक है। अभी मैंने आप लोगों को ये तो बता दिया, मंत्र दिखा दिया, लेकिन इसका इस्तेमाल आपको कैसे करना है। जैसे कि देखिए, जब सुबह पूजा करोगे तो आप इस मंत्र को एक बार बोलोगे, मतलब इकतालीस बार बोलना है, ठीक है। एक दिन में आपको एक बार इस मंत्र को बोलना है और जब जब आप इस मंत्र को बोलोगे तो एक नींबू लेना है, ठीक है। एक नींबू आपको चक्कू से काट के अपने शत्रु के नाम का, जब पहले आपको माता अपने शत्रु दुश्मन की शक्ल दिखा जाएगी सपने में, उसके बाद आप लोगों को उसका नाम लेके नींबू को काट के कपूर के ऊपर जला देना है और ये कार्य आपको रोज़ करना है। अगर आप चाहते कि आपके शत्रु का नाश हो, अंत हो माँ काली के हाथों से, तो आप कुछ मत करो, जो आपके साथ जैसा कर रहा है उसे करने दो, वो अपने पाप का भागीदारी खुद है। जो आपका बुरा करेगा उसके साथ भी बुरा होगा। बस आप अपने भगवान पे, माता काली पे छोड़ दो। और जी मैंने जो आपको मंत्र बताया है उसको जपते रहो और एक नींबू अपने शत्रु के नाम का काट दो और उसे कपूर के ऊपर जला दो। फिर देखो कि जिस दिन से आप इसकी शुरुआत करोगे उस दिन से ही आपके शत्रु का बुरा हाल होना शुरू हो जाएगा। आप अपनी आंखों से देखना, जो भी शत्रु होगा आपके आसपास का ही होगा, दूर का जल्दी से नहीं होता। तो आपको अपनी आंखों से दिख जाएगा कि जब आपके शत्रु का धीरे धीरे करके माँ काली के हाथों से अंत होने लगेगा। तो जितने भी लोग दुखी परेशान हैं, ये वीडियो मैं उन्हीं के लिए लेकर आई हूँ। तो अभी मैंने आपको अच्छे से सब कुछ समझा दिया है। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप नीचे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। और अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें, खुश रहें आप और आप लोगों का परिवार। जय माता।